गैत्री माता की जय, गैत्री जेंती, गैत्री मा के पांच मुख देंगे, पांच लाव, हाथ से ना जाने दे ये खास मौका, गैत्री जेंती 2023, जेश्ट मास की तस्मीति थी को मा गैत्री की जेंती के रूप में मनाया जाता है, गैत्री माता को वेद माता कहा जाता है, वेद दो सास्त्रों की उत्पत्ति मां गायत्री से हुई है मंत्र में सर्वस्रेश्ट गायत्री मंत्र के जब से सभी प्रकार के कस्टों से मुक्ति मिलती है परम शक्ति वहान इस मंत्र का जाब सभी देवी देवता और इशिवुनी भी करते थे प्राचें सास्त्रों के अनुसार देवी गैत्री शक्तिवा उर्जा का परम्शोत रही हैं। गैत्री जैन्ती के उसुबावसर पर देवी के परम्शो रुप का ध्यान और साधना करने से जातक और मुनुस्तु जात्यू का परम कल्यान होता है। देवी का अलोकी पंच मुखी रूप अत्यंत शक्तिशालिय और अनिप्रकार के सुख देने वाला होता है। देवी का पंच मुखी रूप हमारे शरीर के पंच तत्व को दर्शाता है। इनके सुरूप का ध्यान करने से शरीर के पांचो तत्व को जागरित और संतुलित करता है। मानो शरीर इन्ही पांचो तत्व से हमारे जीवन की अलग-अलग गति विदिया निर्भर करते हैं। इन्ही पांच तत्व से हम अपनी जीवन को योग-मोक्ष जैसी जरुवत को पूरा कर सकते हैं। गैतरी जन्ती के सुभ उसर पर देवी की विदी विधान से पुझासाधना करने से अपने शरीर के तत्व की सहीं संचार की किया जा सकता है। गैतरी मंतर का उपाए। सूरी योदय के समय गायत्री मंत्र का उचारन पूरिय उच्विस्वर और गुंजन की ध्वनी पैदा करते हुए करने से अत्य धिक लाब मिलता है। इसके पस्चाद दिवी गायत्री के चित्र या मुर्ती पर धूप दीब नवे चढ़ा कर उन्हें प्रणाम करें। ब्रह्मान की उर्जा का प्रमुक्स्त्रोत देवी के इस चित्र की कल्पना सूरी के अंदर करते हुए उन्हें प्रणाम करें। आज के दिन रुद्राग्च्वर इस्पटिक की माला पर गैत्री मंत्र का जाब करने के पश्याद उस माला को धारन करने से सरीर के अंदर की ब्लॉकेज नस्ट होती है। गैत्री मंत्र में ही गैत्री देवी की शक्तियों का वास माना जाता है। यह जब अक्षरों के मंत्र से देवताओं का वास होने की मान्यता है। ऐसा करने से पंच महाभूत पंच प्रकार के आर्थिक प्रगति का वर्दान आपको प्राप्त होगा। आपकी सारी मनो कामना अवस्य पूरी होंगी। ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक एवाँ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।